Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी का जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होना है उसके लिए Seat matrix जारी हो चुका है। जितनी भी सीट वैकेंट हैं उनके लिए एमसीसी ने नोटिस जारी कर दिया है और इसका शेड्यूल भी जारी कर दिया है। शेड्यूल का मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने इसका शेड्यूल देखना है तो एमसीसी की वेबसाइट पर जाने के बाद आपको काउंसलिंग शेड्यूल में स्ट्रे वैकेंसी राउंड का शेड्यूल मिल जाएगा। अब मैं आपको यहाँ बता दूं कि टोटल वैकेंट सीट हैं जो central university, deemed university, AIIMS की, बीएचयू, डीयू इंटरनल, ईएसआईसी की टोटल जो वैकेंट सीट है वो 2463 वैकेंट है अभी भी। इसमें एमबीबीएस की 1236 सीट वैकेंट है, बीडीएस की 1207 सीट वैकेंट है। अब मैं आपको इंस्टीट्यूट वाइज बता देता हूं कौन-कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी कितनी सीट वैकेंट हैं। तो हम सबसे पहले एम्स की बात करें तो एम्स से जनरल की 36 सीट्स बाकी हैं, जनरल पीडब्ल्यूडी की 5 सीट बाकी हैं, ईडब्ल्यूएस की 4 सीट है, ईडब्ल्यूएस जो पीएच कैटेगरी की है वो एक सीट बाकी है। ओबीसी की 43 सीट्स है, ओबीसी पीडब्ल्यूडी की 4 सीट है, एससी की 13 सीट्स है, एससी पीएच की 2 सीट है और एसटी की 11 सीट है। इस प्रकार से टोटल एम्स की जो सीटें हैं वो 119 सीट अभी भी वैकेंट हैं एमबीबीएस की। इसके बाद में बीएचयू एमबीबीएस की एससी कैटेगरी की 2 सीट है और बीडीएस की 36 सीट है। इसमें एमयू बीडीएस की 9 सीट है, एमयू एमबीबीएस की सीट अवेलेबल नहीं है। ईएसआईसी की बात करें तो एमबीबीएस में जनरल पीडब्ल्यूडी की 1 सीट है, जनरल की 1 सीट है, बीडीएस की 9 सीट्स हैं ईएसआईसी कोटा में। जिपमर कराईकल में जनरल की 6 सीट है, ईडब्ल्यूएस की 2 सीट है, ओबीसी की 6, एससी की 4, पुडुचेरी में कोई सीट नहीं है एमबीबीएस की। डीम्ड की बात करें तो मैनेजमेंट कोटा में 1224 सीट्स हैं, एनआरआई में 968 सीट्स हैं। इसके बाद में हम बात करें दिल्ली कोटा की, तो दिल्ली का जो इंटरनल कोटा है इसमें डीयू की जो एमएएमसी जो मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज है, एमबीबीएस, ओबीसी, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए एक सीट है और इसी डीयू इंटरनल कोटा में यूसीएमएस की एमबीबीएस की जनरल पीडब्ल्यूडी की एक सीट है। आईपी यूनिवर्सिटी की बात करें तो मौलाना आज़ाद का जो डेंटल कॉलेज है, इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटल साइंसेज, उसमें 10 सीट वैकेंट हैं। इसके बाद ईएसआईसी बीडीएस जो दिल्ली स्टेट का कोटा है इसमें 27 सीट्स बीडीएस की अभी भी वैकेंट हैं। तो इस प्रकार से ये Seat matrix दिया हुआ है वैकेंट सीट के लिए। आप इंस्टीट्यूट वाइज अलग-अलग कैटेगरी वाइज सीट इसमें देख सकते हैं।
अब मैं आपको बता दूं कि इसमें एडमिशन कैसे लेना है, तो इसमें ऑलरेडी सब कुछ मेंशन कर रखा है। ये ऑफलाइन मोड में काउंसलिंग होनी है और स्टूडेंट को जिस इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना है उस इंस्टीट्यूट में प्रेजेंट रहना होगा। इसके जो रजिस्ट्रेशन है वो 4 से 6 जनवरी तक अभी ओपन है स्ट्रे वैकेंसी के लिए। और जो इसकी काउंसलिंग अथॉरिटी है, यानी कि आप अगर किसी भी एम्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एम्स दिल्ली इसकी काउंसलिंग अथॉरिटी है। एम्स, एम्स दिल्ली की जो वेबसाइट है AIIMS exams dot O R G पर आपको इसका शेड्यूल मिल जाएगा कि इसकी ऑफलाइन काउंसलिंग एम्स की स्ट्रे vacancy round की कब होनी है। ये पहले 30 दिसंबर को थी, लेकिन एमसीसी ने इसका शेड्यूल आगे बढ़ाया है, तब ये डेट भी आगे इंक्रीज हो गई थी। तो आप इसमें इसकी एक बार डेट चेक कर लें एम्स की वेबसाइट पर। सभी 19 एम्स की काउंसलिंग एम्स दिल्ली द्वारा की जाएगी और आपको एम्स के लिए वहां प्रेजेंट रहना होगा। वहां पर आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में प्रेजेंट रहना होगा। इसके बाद में जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी यानी कि जो वीएमएमसी है, इसके बाद में जो ये आरएमएल है, इनकी जो काउंसलिंग होनी है वो वीएमएमसी द्वारा होगी। ये जो काउंसलिंग अथॉरिटी है इनकी वो वीएमएमसी होगी। इसके बाद में मौलाना आज़ाद हो गया, एमबीबीएस बीडीएस मौलाना आज़ाद का, यूसीएमएस और लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज की जो काउंसलिंग होनी है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी द्वारा होनी है, जिसकी साइट आपको पता ही है एफएमएससी है, उसकी साइट पर आप उसका शेड्यूल देख सकते हैं। एएमयू की जो काउंसलिंग अथॉरिटी है वो एएमयू द्वारा ही की जाएगी और बीएचयू की काउंसलिंग बीएचयू खुद करवाएगा। डीम्ड यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग रिस्पेक्टिव डीम्ड यूनिवर्सिटी में, यानी कि आप जिस डीम्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उस डीम्ड यूनिवर्सिटी में आपको वहां प्रेजेंट रहना होगा। अलग-अलग डीम्ड यूनिवर्सिटी की जो काउंसलिंग डेट है वो अलग-अलग हो सकती है 7 से 15 जनवरी तक। तो आप इसकी वेबसाइट पर एक बार जिस डीम्ड यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी वेबसाइट पर आप एक बार ज़रूर visit करें और उसकी स्ट्रे वैकेंसी की डेट अवश्य चेक कर लें। मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूँगा कि जिस डीम्ड यूनिवर्सिटी में या फिर एम्स के लिए या फिर कहीं भी आपको स्ट्रे vacancy round के लिए पार्टिसिपेट करना है तो आप इसकी वैकेंट सीट ज़रूर देख लें। वैकेंट सीट इसकी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, इंस्टीट्यूशन वाइज हैं, कोर्स वाइज हैं। इसमें जो कोटा है, कोटा जो मैनेजमेंट कोटा या जो भी कोटा है उसके वाइज इसमें सारी सब कुछ दी हुई है। तो आप एक बार ये वैकेंट सीट जरूर चेक कर लें, उसके बाद स्ट्रे vacancy round में पार्टिसिपेट करें।
तो ये जानकारी थी स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।